हाय फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel agriculture tricks by NK में हार्दिक स्वागत करते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि एग्रीकल्चर से रिगार्डिंग कोई भी अपडेट वगैरह आता है तो हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड करवाते रहते हैं। तो आज इसी कड़ी के अंतर्गत जो अपनी डेली की टेस्ट सीरीज चल रही थी, अपन प्रीवियस क्वेश्चनों की बात कर रहे थे, उसके साथ साथ ही जो अपन मॉडल पेपर हैं उनको भी साथ के साथ ही सॉल्व कर रहे थे। आज इसी कड़ी के अंतर्गत आज नेक्स्ट जो मॉडल पेपर है उसको देखने वाले हैं, जिसके अंतर्गत भी आपके सौ क्वेश्चन रहेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना ना भूलें। इसके अलावा मैं बता दूं फ्रेंड्स कि आप लोगों को काफ़ी बच्चे बोल रहे थे कि सर जो अब पाँच क्वेश्चन आएंगे तो उसको भरने की प्रैक्टिस कहाँ से करें, क्योंकि आपको अभी भरने की प्रैक्टिस की वजह से मैंने कई बच्चे ऐसे देखे हैं दो से तीन क्वेश्चन भी अगर गलत भर दिया तो वो क्या होगा, आपके नेगेटिव मार्किंग हो जाएगी। तो उसकी प्रैक्टिस कहाँ से करें। तो जैसे कि ये परफॉर्मा आप देख रहे हो, ये परफॉर्मा आपके अकॉर्डिंग ही बनाया गया है। ये देख सकते हो Agriculture Supervisor 2024 रोल नंबर, तो आप अपने रोल नंबर कुछ भी मन से मानकर और इनको फिल कर सकते हो। इसके अलावा बात करें आपके स्टूडेंट आईडी, आईडी के अंदर आप अपने मोबाइल नंबर इसके अंतर्गत जो लास्ट के डिजिट है वो लास्ट के भर के और उससे आप ये कॉलम भरने की कोशिश करोगे तो जो आपकी जो मिस्टेक है वो यहाँ से मिस्टेक होने की संभावना ही नहीं है। और फिर आप किसी भी पेपर को उठा लीजिए तो ये जो आपकी ओमार है इसके अंतर्गत आपके सौ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे टोटल। तो सौ क्वेश्चन रहेंगे, उसमें पांच ऑप्शन है ए बी सी और डी और ई। तो यहाँ से आप जितने भी कोशिश हो तो जितने राइट हो रहे हैं उनको काला गोला करोगे। इसके अलावा अगर आपको जो नहीं आ रहा है तो उसके अंतर्गत आपको ई वाला काला गोला भरना है। तो ऐसे कर करके आपको पूरे गोले भरने हैं और जितने भी क्वेश्चन नहीं आ रहे उनके अंतर्गत सबके अंतर्गत ई भरना है आपको, है ना। तो ऐसे करके अगर आप प्रैक्टिस करोगे, ज़्यादा भी नहीं तो पाँच से दस अगर आप ये ओ मार्कशीट भर देते हो तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको दस रुपये का खर्चा आएगा, बीस रुपये का खर्चा आएगा। लेकिन वहाँ पर जो आपके दो से तीन क्वेश्चन गलत होने के चांसेस हैं वो आपके नहीं रहेंगे। तो ये ओ मार्कशीट है, ये परफॉर्मा अपने टेलीग्राम चैनल पे agriculture tricks by NK के ऊपर मैं टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दे दूंगा, वहाँ पे ये परफॉर्मा डाल दिया जाएगा। तो वहाँ से आप ले जाकर और प्रिंट आउट निकलवा कर, फोटो कॉपी निकलवा कर, ज़्यादा भी नहीं तो कम से कम पाँच से दस आप वो मार्कशीट को ज़रूर भरोगे। मैं बोल रहा हूँ कि नए विद्यार्थी हैं, आपको पता नहीं चलेगा कि आपको ई भरना है, खाली रह गए, फिर वहाँ पे टाइम नहीं मिला, टाइम मैनेजमेंट नहीं है, गोला भरना नहीं आ रहा, आप भरना कौन सा चाहते थे और भर दूसरा गया। क्योंकि यहाँ पे अब पाँच पाँच ऑप्शन होंगे, चार में तो फिर भी इतनी दिक्कत नहीं आती थी तो आप देखकर भरते थे, पाँच में ज़्यादा दिक्कतें आने वाली है। कंप्लीट और सबके सब गोले भरना ज़रूरी है, ये आपको पता ही होगा। क्योंकि अगर दस परसेंट से ज़्यादा अगर खाली रह जाते हैं आपके तो आप ये जो परीक्षा है उसके अयोग्य माने जाओगे, तो ये पता ही होगा आपको। तो मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट तो नहीं करूँगा, लेकिन मेरा कहना यही है कि ये ओ मार्कशीट है, तो ये ओ मार्कशीट आपके सौ क्वेश्चनों की है। तो ये सौ क्वेश्चनों की मैं पीडीएफ ये है जो आपके टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा और आप पूरा परफॉर्मा देख सकते हो, एकदम डिट्टो उसी के आधार पर बनाई गई है जैसी आपकी ओ मार्कशीट आने वाली है। तो इसको आप प्रिंट आउट निकलवा के और एक बार ज़रूर कर लीजिएगा। बाकी अपन आज के पेपर क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी अपन इन ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों को कर सके। इसके अलावा मैं बता दूं कि विद्यार्थी सोच रहे होंगे कि हिंदी के क्वेश्चनों की जो प्रीवियस क्वेश्चन पूछे गए हैं उनके लिए भी बोला था, लेकिन वीडियो नहीं आया। मैं कोशिश करूंगा या तो आज की दिन के अंतर्गत आपको एक वीडियो प्रोवाइड करवा दिया जाएगा, दो वीडियो बनेंगी आपकी संधि की, दो समास की, और बाकी जितने भी टॉपिक हैं उनकी एक एक वीडियो बनने वाली है। तो संधि की कोशिश करूंगा कि एक वीडियो या तो आज या फिर कल सुबह मॉर्निंग में नौ बजे आपको मिल जाएगी, है ना। ठीक है, तो अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए अपन स्टार्ट करते हैं आज का जो क्वेश्चन पेपर है उसको। चलिए, आज का क्वेश्चन पेपर के अंतर्गत जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो आता है आपके पास है, निम्न में से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है। तो स्वर संधि का उदाहरण बताना है तो जो चिदा आकाश होता है वो है, षडानन होता है, हिमालय होता है या सदुपयोग होता है। तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा कि जो स्वर संधि का उदाहरण होगा तो वो कौन सा हो जाएगा, हिमालय। हिम प्लस आलय से आपका कौन सा बनेगा, आपका जो आपकी दीर्घ संधि है वो हो जाएगी हिमालय। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, दिए गए शब्दों में कौन से शब्द में दीर्घ स्वर संधि नहीं है। तो दीर्घ स्वर संधि किसमें नहीं है, विद्यार्थी में नहीं है, धर्माधर्म नहीं है, सत्या सत्यार्थी में नहीं है, स्वागत में नहीं है। तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा कि जो स्वागत है उसके अंतर्गत आपकी दीर्घ संधि नहीं होगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो जितने भी फ्रेंड्स अगर वीडियो को देख रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन राइट हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस विकल्प में सभी शब्द कर्मधारय समास के उदाहरण हैं। तो आपको ये चारों ऑप्शन देख लेने हैं और आपको डिसाइड करना है कि आपको कि कर्मधारय समास के उदाहरण इनमें से कौन से हैं। तो आप मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आप वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, क्वेश्चन देख लीजिएगा, फिर अपना आंसर लगा के वापस वीडियो प्ले कर लीजिएगा। और अगर ज़्यादा जल्दी हो तो आप टू एक्स पे करके भी इस वीडियो को आसानी से देख सकते हो। तो चलिए बात करते हैं इसके राइट आंसर की। तो जब इसके राइट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाएगा, ये आपके कर्मधारय के समास के उदाहरण हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, निम्नलिखित शब्दों में से किस शब्द में समास विग्रह सही है। तो आपको समास विग्रह सही बताना है। तो राधा कृष्ण का राधा का कृष्ण है, रघुनाथ का रघु है नाथ जिसका, या शाखा मृग का शाखा ऊपर दौड़ने वाला मृग, सेवा निवृत्त यानी सेवा को निर्वृत्त। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि इसमें समास विग्रह जो सही हुआ है तो वो कौन सा हुआ, आपका जो शाखा मृग होता है, यानी कि शाखाओं पर दौड़ने वाला मृग होता है उसे अपन शाखा मृग कहते हैं। और शाखा मृग कौन होता है, आपका बंदर होता है। तो इसका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, शाखा मृग बंदर का ही पर्यायवाची होता है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस शब्द में अनु उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? तो अनु किसका, अनु उपसर्ग का प्रयोग किसमें नहीं हुआ, अनुवेशना में नहीं हुआ है, अनुज्ञा में नहीं हुआ है, अनुदेश में नहीं हुआ है, अनुदार में नहीं हुआ है। तो इसके जब राइट आंसर के बाद बात करेंगे, जो अनुदार है इसके अंतर्गत जो आपका अनु उपसर्ग है उसका प्रयोग नहीं किया गया है। बाकी तीन शब्द है उनके अंतर्गत आपका अनु प्लस आज्ञा हो जाएगा, अनु प्लस ऐषणा हो जाएगी, अनु प्लस उपदेश हो जाएगा। तो यह यहाँ से क्या हो जाता है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर निकल जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, मानसिक शब्द का शब्द बना है तो मानसिक वाला ये अपन पहले भी कर चुके हैं। अगर आपने पुराने टेस्ट सीरीज या पुराने पेपर देखे होंगे अपने, उनमें ये आ चुका है, तो मैं डायरेक्टली आंसर वो बता देता हूँ। मानसिक जो शब्द है वो बना हुआ है मनस प्लस एक से, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे क्या हो जाता है, सॉरी ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, आपका आता है कौन से शब्द युग में अर्थभेद सही नहीं है, तो कौन से में सही नहीं है, अनल का और अनिल, यानी अनल का आग होता है, अनिल का हवा होता है, अंश का कंधा होता है, अंश का हिस्सा होता है, अभिमान का अहंकार होता है, अभिराम का सुंदर होता है, अभिज्ञ का जानकार होता है, अनभिज्ञ का अनजान होता है। तो इसका जब राइट आंसर के अपन बात करेंगे, मैंने आपको जो अंश और अंश है इसकी भी ट्रिक बताई थी, और अनिल और अनल है उसकी भी मैंने ट्रिक बताई थी, और अभिराम और अभिराम है इसकी भी आपको ट्रिक बताई हुई है। तो I hope आपको यहाँ से आंसर राइट पता चल ही गया होगा कौन सा होगा, वो आपका अंश और अंश हो जाता है। क्योंकि मैंने पहले बताया था कि जिसके अंदर स जुड़ा हुआ होगा तो कंधा क्या होता है आपका जुड़ा होता है, तो इस अंश का क्या होता है ये कंधा होगा, और इस अंश, अंश यानी कि कोई हिस्सा कोई छोटा छूट गया हो, छोटा हिस्सा होता है उसे अंश कहते हैं। तो ये आपका गलत मेल जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है किस विकल्प में सभी आपस में पर्याय नहीं है, तो कौन से नहीं है, कोयल नहीं है, श्यामा नहीं है, मदन शालका नहीं है, या फिर नेक्स्ट के ऑप्शन की बात करें राकापति, चंद्रमा, सुधाकर नहीं है, या फिर नेक्स्ट ऑप्शन की अपन बात करते हैं तो वो आता है आपके पास में नीर, तोय, अम्बू नहीं है, या जो आपके सीता, जनक, सुता, भूमिजा है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि नीर, तोय, अम्ब है, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। निम्न में से कौन सा विलोम युग्म सही है, तो सही बताना आपको। तो समस्या का विलोम निदान होता है, सम्मुख का विलोम उन्मुख होता है, क्षणिक का स्थिर होता है, मुख का वाचाल होता है। तो सही युग्म है, इसका पहचान करनी है आपको, तो इसका राइट आंसर की अपन बात करेंगे मुख का वाचाल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें किस क्रम में शुद्ध शब्द नहीं है, तो चंचल ये शब्द शुद्ध नहीं है, कृतिघन ये शुद्ध नहीं है, हरितिमा ये शुद्ध नहीं है, ये कावित्री जो आपकी शब्द दिया गया है ये शुद्ध नहीं है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे चंचल है ये आपका अशुद्ध शब्द है, बाकी तीनों के तीनों क्या है आपके शुद्ध शब्द हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें निम्न वाक्यों में से व्याकरण की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है, तो शुद्ध वाक्य का चयन करना है। रविवार के दिन सभी जगह छुट्टी रहती है, ये क्या आपका शुद्ध है। पूज्य माता जी नहीं आई, ये शुद्ध है। एक खाने की थाली लगाओ, ये शुद्ध है। या आज बजट पर बहस होगी, तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सा हो जाता है कि आज बजट पर बहस होगी, ये आपका शुद्ध हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि जंगल में लगने वाली आग को क्या कहते हैं, तो दावानल कहते हैं, बड़ानल कहते हैं, कामाग्नि कहते हैं, जरा जहराग्नि कहते हैं। तो इसके जब राइट आंसर के बाद बात करेंगे तो आपको पता होगा कि जड़ सॉरी जंगल, जो जंगल के अंदर आग लगती है तो उसे अपन क्या कहते हैं? दावानल कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, जो शासन तंत्र के लिए अंग्रेजी शब्दावली का प्रयोग होता है। तो जो शासन तंत्र के लिए जो शब्दावली का प्रयोग किया जाता है वो कौन सा किया जाता है? ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है आपका राइट आंसर हो, राइट आंसर हो जाता है। जो ब्यूरोक्रेसी होता है वो आपका क्या हो जाता है? शासन तंत्र का अंग्रेजी शब्द हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, किस क्रम में लोकोक्ति नहीं है? तो हाथ कंगन को अरसी क्या है, ये आपकी लोकोक्ति नहीं है। छछूंदर के सिर चमेली का तेल, ये नहीं है। कलेजे पर सांप लौटना या फिर आपका मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, तो ये नहीं है। तो इसके लोकोक्ति कौन सी नहीं है? कलेजे पर सांप लौटना, तो कलेजे पर सांप नहीं, छाती पे सांप लौटते हैं ना। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मैं तुम सबको खूब समझाता हूँ, तुम सब एक जैसे हो, इसके लिए उपयुक्त लोकोक्ति का चयन कीजिए। कि मैं तुम लोगों को खूब समझाता हूँ लेकिन आप एक जैसे हो, तो उसके लिए अगर लोकोक्ति क्या होगी? चोर चोर मौसेरे भाई, एक ही थाली के चटे बटे, जैसा नागनाथ वैसा सांपनाथ, या केर बेर का सांग। तो जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे इसकी तो वो क्या हो जाएगा? एक ही थाली के चट्टे बट्टे। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राजस्थान के पड़ोसी राज्यों की संख्या बताइए तथा यह राजस्थान के कुल कितनी लंबाई अंतर्राष्ट्रीय सीमा पे बनाते हैं। इसमें थोड़ा बहुत हेर फेर हुआ है लेकिन अपने को पुराने ही के अकॉर्डिंग ही इसका राइट आंसर देना है। तो इसका राइट आंसर के बाद बात करेंगे, पाँच राज्य लगते हैं और चार हज़ार आठ सौ पचास किलोमीटर आपकी अंतर्राज्यीय सीमा लगती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद बात करें, राजस्थान का कौन सा भौतिक प्रदेश खाद्यान्न का कटोरा कहलाता है? तो पश्चिमी रेतीली मैदान कहलाता है, अरावली पर्वतीय क्षेत्र कहलाता है, दक्षिणी पूर्वी पठारी मैदान कहलाता है, पूर्वी मैदानी प्रदेश कहलाता है। तो इसके जब राइट आंसर की बात करी जाएगी कि खाद्यान्न का कटोरा किसे कहा जाता है तो वो कौन सा हो जाता है? आपका पूरी मैदानी प्रदेश हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा विकल्प गलत है? तो गलत विकल्प का चयन करना है आपको। उड़िया का पठार क्या सिरोही में है, बोमट का पठार डूंगरपुर में है, लसड़िया का पठार जो आपका चित्तौड़गढ़ में है, या पांडीमान का पठार है वो राजसमंद के अंतर्गत स्थित है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो लसाड़िया का पठार है तो आपका चित्तौड़गढ़ में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, आर्द्र जलवायु प्रदेश के अंतर्गत निम्न में से कौन सा जिला शामिल नहीं है? तो आर्द्र जलवायु प्रदेश में कौन सा शामिल नहीं है? आपका अलवर नहीं है, भरतपुर नहीं है, करौली नहीं है, झालावाड़ नहीं है। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सा हो जाता है? आपका झालावाड़ नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन सा विकल्प नदियों और उनके उद्गम स्थल के संदर्भ में सही नहीं है? तो चंबल नहीं है जो जानवा पहाड़ी से उद्गम है, बनास का क्या खमनोर से नहीं है, लूणी नदी का नाग पहाड़ी से जो आपका अजमेर से वहाँ से उत्पन्न नहीं है, या माही नदी का खंडेला की पहाड़ी से उद्गम नहीं है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो आपकी माही नदी है वो आपकी कहाँ से आती है, एमपी से आती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? तो कालीबंगा है वो नगरीय सभ्यता थी, आहड़ ग्रामीण सभ्यता थी, एवं भी दोनों सही है, इनमें से कोई नहीं है। तो इसका राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो कालीबंगा थी वो नगरीय सभ्यता थी और आहड़ क्या थी आपकी ग्रामीण सभ्यता थी। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, ये क्वेश्चन आपका शायद कृषि पर्यवेक्षक 2018 के अंतर्गत पूछा गया क्वेश्चन है। जो कर्नल जेम्स टोड ने है तो राठौड़ों का यूलिसिस किसे कहा है? दुर्गादास राठौड़ को, रणमल को, मालदेव को या अमर सिंह को? तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा जो कर्नल जेम्स टोड है उसने राठौड़ों का यूलिसिस कहा था, वो आपके किसे कहा था? आपके दुर्गादास राठौड़ को कहा था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अकबर तथा महाराणा प्रताप के पास भेजे गए शिष्टमंडलों के क्रम में आमेर का राजा मानसिंह प्रथम को भेजा गया था। तो कौन जो आपके आमेर के राजा मानसिंह प्रथम था उसको कब भेजा गया था? प्रथम शिष्टमंडल में, सेकंड में, तृतीय में या प्रथम व द्वितीय दोनों में? तो मैंने आपको जमाल भाटो के नाम से एक ट्रिक बताई थी, उसके अगर आधार पे भी आपने अगर वीडियो देखा है, आपको याद है, तो आप उसके आधार पे भी इसको राइट आंसर कर सकते हो। तो बात करें कि वो गया था आपके सेकंड जो शिष्टमंडल था उसके अंतर्गत। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, रूसी कथाओं के राजस्थानी अनुवाद जो गजबन के लिए सेवायत लैंड नेहरू पुरस्कार किसे दिया गया? तो जो कोमल कोठारी है उसे, सूर्यमल मिश्रण को, विजयदान देता को या लक्ष्मी कुमारी चुंडावत को दिया गया है। तो इसका जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या थे आपकी Lakshmi Kumari Chundawat. Option number D यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो रखलंगी लोक नाट्य की रचना किसने की? तो नानू राम ने की, लच्छी राम ने की, मनरंग या सदाव सिंह ने की, या जो आपके शाह शाह अली और तु तुकनगीर है उन्होंने की थी। तो आपको पता ही होगा कि जो तुर्रा कलंगी है ये चित्तौड़गढ़ का प्रसिद्ध है और सबसे पुराना लोकनाट्य है। तो वो किसने की थी? आपके शाह अली और तुकनगीर ने की थी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, निम्न में से कौन कोटा में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेता थे? तो कुशाल सिंह थे, जयदयाल थे, नैनू राम थे या शिव सिंह थे? तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो कोटा के अंतर्गत जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उसके अंतर्गत जो वहाँ के नेता थे तो वो कौन थे? आपके जो जयदयाल थे, तो वो आपके नेता हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय किसने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूँ? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो वो बांसवाड़ा के महारावल जो चंद्रवीर सिंह थे उन्होंने कहा था, कोटा के महारावल भीम सिंह ने कहा था, उदयपुर के महाराजा भूपाल सिंह ने कहा था, धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह ने कहा था। तो इसके राइट आंसर की जब अपन बात करेंगे तो जो आपके बांसवाड़ा के महारावल चंद्रवीर सिंह थे, इन्होंने जो विलयन पत्र था उसके ऊपर हस्ताक्षर करते समय क्या कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पे हस्ताक्षर कर रहा हूँ। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, किस दुर्ग का सबसे ऊंचा भाग मीनार साहब की दरगाह कहलाता है? तो फिर कहाँ है वो? आपका तारागढ़ बूंदी में है, सिवाना बाड़मेर में, तारागढ़ अजमेर में है या जूनागढ़ बीकानेर में? तो आपको पता होगा जो मीनार साहब का दरगाह है जो कि सबसे ऊंचा भाग कहलाता है, तो वो कौन सी जगह है आपका? जो तारागढ़ अजमेर है उसके अंतर्गत है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शकरपीर बाबा की दरगाह कहाँ स्थित है? तो नागौर में, गलियाकोट में, अजमेर में या नरहड़ पीर जो आपका नरहड़ है वहाँ पे है। तो इसको जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे वो आपके नरहड़ के अंदर हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राजस्थान का सबसे प्राचीन ज्ञात मंदिर जिस पर उसकी निर्माण तिथि छह सौ नवासी ईस्वी आकत यानी कि अंकित है, किस जिले में स्थित है? तो शीतलेश्वर महादेव मंदिर जो झालावाड़ में है उस पर है, सेवड़िया जैन मंदिर पाली में है उसके ऊपर लिखा हुआ है, हर्षद माता दौसा में है उसके ऊपर लिखा हुआ है, जो सहस्र बाहु मंदिर है उदयपुर में उसके ऊपर लिखा हुआ है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, जो शीतलेश्वर महादेव मंदिर झालावाड़ में है उसके ऊपर जो निर्माण की तिथि है छह सौ नवासी ईस्वी वो वहाँ पे अंकित है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विभाजन किसने किया था? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफी बार पूछा गया क्वेश्चन है। जॉर्ज इब्राहिम ग्रियर्सन ने किया था, आनंद कुमार स्वामी ने किया था, जो आपके एच सी मेहता है इन्होंने किया था, कमलाचंद ने किया था। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन हो जाते हैं? जो आपके अमलानंद सॉरी आनंद कुमार स्वामी, जो आनंद कुमार स्वामी है इन्होंने राजस्थानी चित्रकला का सबसे पहले वैज्ञानिक विश्लेषण किया था। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। तो इन्होंने भी वैज्ञानिक विभाजन किया था। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या होता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राजस्थान का निम्न में से कौन सा स्थान जटी पट्टी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? तो जो जासोल बाड़मेर में है वो है, कैथून कोटावाला है, अकोला चित्तौड़गढ़ है या बगरू जयपुर का प्रसिद्ध है। तो जटी पट्टी की जब बात की जाएगी तो वो आपका क्या हो जाता है? जासोल बाड़मेर की प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राजस्थान के किस वाद्य लोक वाद्य यंत्र को जूप हॉर्प की भी कहा जाता है? ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है ना, जूप हॉर्प किसे कहा जाता है? रावणहत्था को कहा, करताल को कहा जाता है, मोरचंग को कहा जाता है, अलगोजा को कहा जाता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करें, जो मोरचंग है उसे अपन जूस हॉर्प की कहते हैं, जूप हॉर्प भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
तो बात करें कुचामनी ख्याल का प्रवर्तक कौन है, तो अपन बात करेंगे जो कुचामनी ख्याल है उसके प्रवर्तक कौन थे आपके, तो लच्छी राम थे, धुलिया राणा थे, अली बख्श थे या नैनो राम थे। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा जो कुचामनी ख्याल है उसके जो आपके प्रवर्तक माने जाते हैं वो कौन थे आपके, लच्छी राम थे। और ये कुचामनी ख्याल है वो आपका नागौर का प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सांप्रदायिक व उसके प्रधान पीठ के संबंध में निम्न में से कौन सा युग्म गलत है। तो आपको गलत युग्म का चयन करना है। जो निम्बार्क संप्रदाय है उसकी जो प्रधान पीठ है वो सलेमाबाद में है। राम स्नेही संप्रदाय है उसकी जो प्रधान पीठ है वो शाहपुरा में है। जसनाथी संप्रदाय है उसकी जो प्रधान पीठ है वो कतरियासर में है। या जो वल्लभ संप्रदाय है उसकी जो प्रधान पीठ है वो सांगानेर में है। तो अब इसके राइट आंसर क्या हो जाओ, अपन बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। जो वल्लभ संप्रदाय है उसकी जो प्रधान पीठ है वो सांगानेर में नहीं है और बाकी तीनों की जी दी गई है आपको, वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र तीर्थ स्थल बासी दुगारी कहाँ पर है। तो आई होप ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीटेड क्वेश्चन है, काफ़ी बार आया हुआ है, तो आपको पता ही होगा। तो नागौर में है, बूंदी में है, अजमेर में है या बीकानेर में है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो जो बासी दुगारी है वो आपका बूंदी के अंतर्गत स्थित है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, निम्न में से कौन सा त्यौहार चैत्र माह में नहीं आता। तो चैत्र माह में दुल्हंडी नहीं आता, गणगौर नहीं आता, शीतलाष्टमी नहीं आता या होली नहीं आती। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो क्या हो जाता है, होली नहीं आती। होली आपके फाल्गुन माह में आती है। बाकी तीनों चीज़ें हैं ये आपके चैत्र माह के अंतर्गत आती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बाद बात करें, निम्न में से कौन सा आभूषण महिलाओं के द्वारा कमर में नहीं पहना जाता। तो जो कमर में नहीं पहना जाता वो तागड़ी है, कंदोरा है, तेदड़ है या सटका है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है, तेदड़ है वो आपके कमर के अंतर्गत नहीं पहना जाता। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, गरासिया जनजाति का मुख्य किस जिले में पाई जाती है। तो गरासिया जनजाति वो मुख्यतः कहाँ पाई जाती है, बारां में पाई जाती है, सिरोही में पाई जाती है, अलवर में पाई जाती है या दौसा के अंतर्गत पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो जो सिरोही के अंतर्गत है वहाँ पे गरासिया जनजाति है वो मुख्यतः पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की जब बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, निम्न में से राजस्थान की किस ऐतिहासिक धरोहर को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सूची में शामिल नहीं किया गया। तो आपको पता ही होगा कि आपके छः जो गढ़ थे जिनको शामिल किया गया था और उसको मैंने ट्रिक के माध्यम से बताया था, जो आम था और चीकू और गाजर, इसकी ट्रिक बना के आपको बताई थी। तो आपको बताना है तो वो कौन सा है जिसे शामिल नहीं किया गया है। जंतर मंतर वेदशाला है, चित्तौड़गढ़ है, आमेर है या कुंभलगढ़ का किला है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, आमेर की हवेली, सॉरी आमेर की हवेली। अब बात करेंगे किले की, तो किला आपका चित्तौड़गढ़ भी और कुंभलगढ़ भी लिया गया था। इसके अलावा मैंने जो किले थे उनकी एक ट्रिक बताई थी, कि आम यानी कि आमेर का किला, तो आमेर का किला को भी लिया गया है, चित्तौड़गढ़ किले को भी लिया गया है, कुंभलगढ़ को भी लिया गया है, रणथंभौर किले को भी लिया गया है, गागरोन के दुर्ग को भी लिया गया है। इसके अलावा बात करेंगे कि 2010 के अंतर्गत जो आपका जंतर मंतर था उस वेधशाला को यूनेस्को ने जो वर्ल्ड हेरिटेज सूची है उसमें शामिल कर लिया गया था, लेकिन जो आमेर की हवेलियां हैं उसे जो आपकी वर्ल्ड हेरिटेज सूची है उसमें शामिल नहीं किया गया है। तो क्वेश्चन को आपको अच्छे से पढ़ना है कि आमेर की हवेलियाँ पूछा है या फिर आमेर का किला, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, निम्न में से मनुष्य ने सर्वप्रथम किस खाद्यान्न की फसल की खेती की थी? तो अपन ने पहले तो आपको पता ही है कि एनिमल की बात की थी, तो अब आपको बताना है कि सर्वप्रथम जो खाद्यान्न की फसल की खेती शुरू की थी मनुष्य ने, वो गेहूं की की थी, मक्के की की थी, धान की की थी या ज्वार की की थी। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, मतलब कि सर्वप्रथम आपके खाद्यान्न की खेती शुरू की थी वो गेहूं की की थी। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, फेलेरिस माइनर को 1000 दानों का वजन कितना होता है? तो 4 ग्राम होता है, 6 ग्राम होता है, 2 ग्राम होता है या 8 ग्राम होता है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा जो फेलेरिस माइनर है उसके 1000 दानों का वजन होता है वो आपके 2 ग्राम होता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मरुबहार किस्म किसकी है? तो मरुबहार किसकी है? उड़द की है, अरहर की है, मूंग की है या मोठ की है? तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो किसकी हो जाती है, मोठ की हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे तो वो आता है फसलों के विकास के लिए सर्वाधिक उपयुक्त प्रकाश है। तो जो फसलों के विकास के लिए जो उपयुक्त प्रकाश होता है वो कौन सा होता है कि आपका लाल प्रकाश होता है, अवरक्त होता है, नीला होता है, हरा होता है। तो जब इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सा होता है, लाल प्रकाश होता है, वो आपके फसलों के लिए जो फोटोसिंथेसिस होता है उसके लिए उपयुक्त माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वो आता है आपके सोड और सीडलिंग का अर्थ क्या है। तो सोड का अर्थ क्या होता है और जो सीडलिंग होती है उसका अर्थ क्या होता है? तो न्यूनतम भू परिष्करण होता है इसका अर्थ, या जो मृदा संवहन होता है वो अर्थ होता है, या इसका जो मृदा आलोडन होता है उसे कहते हैं, या जो शून्य भू परिष्करण। एक तो होता है आपका न्यूनतम भू परिष्करण और एक होता है शून्य भू परिष्करण। न्यूनतम के अंतर्गत अपन क्या करते हैं, कम से कम भू परिष्करण करते हैं, कम टिलेज प्रैक्टिसेस करते हैं। लेकिन जो शून्य भू परिष्करण होता है उसके अंतर्गत अपन टिलेज जो प्रैक्टिसेस होती है वो अपन न के बराबर करते हैं, यानी कि अवॉइड ही कर देते हैं। उसके अंतर्गत क्या होता है आपका शून्य भू परिष्करण होता है। तो वो आपको बताना है कि जो सोड और सीडलिंग होती है उसका अर्थ क्या होता है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो आपका शून्य भू परिष्करण होता है यानी कि जीरो टिलेज होता है उसे ही अपन क्या कहते हैं, सोड सीडलिंग कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, बाजरे के प्रमाणित बीज के उत्पादन के लिए पृथक दूरी कितनी रखी जाती है।
तो इससे पहले मैं बता दूं कि आपको मैंने पहले बताया जो प्रमाणित बीज की जो पृथक्करण दूरी है वहाँ से एक क्वेश्चन आपको हंड्रेड पूछा जाएगा। और इसके अंतर्गत भी आपको बोला था मैंने कि जो मेज है उसका आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है, क्योंकि जो मेज की पृथक्करण दूरी है वो चार से पाँच बार आपके जो प्रीवियस पेपर हैं वहाँ पे आप देख सकते हो कि पूछी जा चुकी है। तब आपको बताना है कि जो बाजरे के अंतर्गत जो प्रमाणित बीज है उसकी जो पृथक्करण दूरी रखते हैं वो कितनी रखते हैं, तो चार जो चार सौ मीटर है इतनी रखते हैं, दो सौ मीटर रखते हैं, आठ सौ मीटर रखते हैं या सौ मीटर रखी जाती है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो बाजरे के अंतर्गत जो प्रमाणित बीज होते हैं उसके उत्पादन के लिए पृथक्करण दूरी रखी जाती है वो आपकी दो सौ मीटर रखी जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। तो आपको बताना है कि सुमेलित कौन सा नहीं है। तो मैग्नीशियम की जो डेफिशिएंसी होती है वो पुरानी पत्तियों पे दिखाई देती है या नसों में दिखाई देती है। नेक्स्ट बात करें कि लोहा, जिसे कि आयरन बोला जाता है, तो आयरन की जो कमी होती है वो नई पत्तियों पे दिखाई देती है। तांबे की है वो नई पत्तियों में पीली नशे के रूप में दिखाई देती है। मैंगनीज होती है वो उसकी पुरानी पत्तियों में पीली नसों के रूप में इसकी कमी दिखाई देती है। तो इसके राइट आंसर की जब अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है, आपका जो मैंगनीज होता है तो उसकी पुरानी पत्तियों के में पीले नशे दिखाई देती है। तो ये आपका राइट आंसर नहीं होगा, क्योंकि मैंगनीज होती है उसकी तो आपके ऊपरी पत्तियों के अंतर्गत दिखाई देती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि मध्यम सिंचाई परियोजना के कृषि योग्य कमान क्षेत्र कौन सा है। तो आपको मध्य सिंचाई परियोजना है उसका बताना है। तो आपके दो हज़ार से दस हज़ार हेक्टेयर होती है, दस हज़ार से पंद्रह हज़ार हेक्टेयर होती है, पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार हेक्टेयर होती है, बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार हेक्टेयर होती है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो मध्यम सिंचाई होती है वो आपके दो हज़ार से दस हज़ार हेक्टेयर होती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, तारामीरा की शुद्ध फसल की बीज दर कितनी होती है, तो लगभग कितनी होती है आपकी दो, आपको ये बताना है कमेंट बॉक्स के अंतर्गत जो तारामीरा है उसका साइंटिफिक नेम होता है वो क्या होता है। अब बात करेंगे इसके जो सीड सीड रेट की, तो कितनी होती है आपकी, दो के जी प्रति हेक्टेयर, पाँच के जी प्रति हेक्टेयर, आठ के जी प्रति हेक्टेयर, दस के जी प्रति हेक्टेयर। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो अपन ने पहले बताया था जो आपकी तारामीरा है, सरसों है, उसकी सीड रेट रहती है वो एकदम समान रहती है, तो कितनी रहती है वो आपकी पाँच के जी प्रति हेक्टेयर रखी जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े तो वो आता है आपके निम्न में से असंगत है। तो आपको असंगत का चयन करना है कि रोंग कौन सा है। तो जो मक्का की मंडी है वो निम्बोड़ा चित्तौड़गढ़ के अंतर्गत स्थित है। गाजर की मंडी जो सुदावली है गंगानगर में वहाँ पर स्थित है। जीरे की मंडी जालौर में है। प्याज की मंडी जो रसीदपुर है आपका सीकर वहाँ पर स्थित है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे जो जीरा मंडी है वो आपकी जैसलमेर के अंतर्गत स्थित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें उससे पहले बताएं कि जीरा की मंडी है वो आपकी मेड़ता नागौर के अंतर्गत स्थित है। इसका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है, जो जीरा मंडी है वो आपकी मेड़ता नागौर में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, वह तिलहनी फसल जो रबी, खरीफ और जायद तीनों फसलों में आसानी से प्राप्त की जा सकती है, तो वो कौन है? आपकी तारा मीरा है, सूरजमुखी है, सोयाबीन है या उपरोक्त सभी। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो जो आपका सूरजमुखी होता है तो आपको पता ही होगा कि जो हेलियंथस एनस होता है ये आपका डे न्यूट्रल प्लांट होता है, तो अपन इसको रबी, खरीफ और जायद तीनों के अंतर्गत आसानी से फसल प्राप्त की जा सकती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, जो कोटा में ग्राम जो ग्लोबल राजस्थान एग्रीटेक मीट का आयोजन किया गया था वो कब किया गया था? तो 1 से 3 मई 2017 को किया गया था, 21 से 23 जुलाई 2017 को किया गया था, या 24 से 26 मई 2017 को किया गया था, या 1 से 3 जून 2017 को किया गया था। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो जो आपका 24 से 26 मई 2017 थे, जब आपका जो कोटा का ग्रामीण जो ग्लोबल राजस्थान एग्री मीट जो प्रोग्राम का आयोजन किया गया था वो आपके 24 से 26 मई 2017 को किया गया था। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि देश का पहला जैविक खेती अनुसंधान केंद्र राजस्थान में किस जिले में स्थित है? तो आपको पता होगा कि जो आपको ये जैविक खेती अनुसंधान केंद्र है आपका राजस्थान के अंतर्गत जो पहला खोला गया था वो कोटा में खोला गया था, झालावाड़ में खोला गया था, डूंगरपुर में या उदयपुर में। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या है आपका झालावाड़ में हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, ये क्वेश्चन आपका पहले भी पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपने यूनिवर्सिटी के पेपर अगर सोल्व किए होंगे तो आपको पता भी होगा कि ये क्वेश्चन एक या दो बार हंड्रेड परसेंट पूछा जा चुका है। बात करिए प्रदेश का पहला गर्ल्स एग्रीकल्चर कॉलेज कहाँ खोला जाना प्रस्तावित है? जो प्रदेश का पहला गर्ल्स कॉलेज जो एग्रीकल्चर कॉलेज था वो खोला जाना प्रस्तावित है, वो बारह में था, जयपुर में है, अजमेर में है या भरतपुर में है? तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है, बारह के अंतर्गत प्रस्तावित है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, राज्य की पहली जैविक मंडी किस जिले में खोली गई? तो वो झालावाड़ में खोली गई, प्रतापगढ़ में खोली गई, उदयपुर में खोली गई या डूंगरपुर में खोली गई? तो इसके राइट आंसर के अपन बात करेंगे, जो आपकी जैविक मंडी थी वो आपकी डूंगरपुर के अंतर्गत खोली गई थी। और आपको पता ही होगा कि राजस्थान का जो जैविक जिला माना जाता है वो भी कौन सा है आपका, डूंगरपुर ही है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है वो प्रारंभ वर्ष है। तो आपकी जो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है वो कब प्रारंभ हुई थी? 2015-16 के अंतर्गत, 16-17 के अंतर्गत, 17-18 के अंतर्गत या 12-13 के अंतर्गत। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो आपकी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है वो आपकी 2016-17 के अंतर्गत स्टार्ट हुई थी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बीज शुद्धता एवं अंकुरण जांच की प्रक्रिया कहलाती है। तो ये आपकी भौतिक शुद्धता कहलाती है, सीड सैंपलिंग कहलाती है, जो आपकी सीड टेस्टिंग या बीज परीक्षण कहलाती है, या आपका रोगिंग कहलाती है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो आपकी क्या हो जाती है, सीड टेस्टिंग हो जाती है। अगर शुद्ध जो आपके बीज हैं उसकी शुद्धता और अंकुर अंकुरणता की जब जांच की जाती है तो उसे अपन क्या कहते हैं, अपन सीड टेस्टिंग कहते हैं या बीज परीक्षण कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि बीज जीवितता यानी कि सीड वाइबिलिटी परीक्षण के लिए निम्न में से कौन सा रसायन काम में लेते हैं? तो टेट्राजोलियम क्लोराइड का यूज़ किया जाता है, ईथर का यूज़ किया जाता है, थाई यूरिया का यूज़ किया जाता है, बेंजीन का यूज़ किया जाता है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा, काफ़ी इजी सा क्वेश्चन है और काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसके लिए अपन क्या करते हैं, टी जेड का यूज़ करते हैं, यानी टेट्राजोलियम जो क्लोराइड होता है उसका यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास में, आधार बीज के कट्टे पर लगे चिन्ह पत्र का रंग होता है। तो जो आधार बीज होते हैं आपके, उसके ऊपर किस प्रकार का टैग लगा हुआ होता है? तो सफ़ेद रंग का होता है, हरे रंग का होता है, नीले रंग का होता है या सुनहरा पीला होता है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूँ, जितने भी टैग वगैरह हैं तो सीड साइंस के नाम से अपनी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसके अंतर्गत कंप्लीट ट्रिक के माध्यम से समझाया गया है कि किसका टैग के कौन सा लगता है। तो अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है तो आप वीडियो जरूर जाके देखना। अब बात करें कि जो आधार बीज होते हैं, जैसे कि फाउंडेशन सीड कहते हैं, तो फाउंडेशन सीड के कट्टों के ऊपर जो टैग लगा होता है वो सफ़ेद रंग का लगा हुआ होता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो आता है ग्रो आउट परीक्षण निर्धारित करने के लिए आयोजित किया जाता है। तो जो ग्रो आउट टेस्ट है वो किसके लिए किया जाता है? तो नमी संग्रहण के लिए, अंकुरण के लिए, बीज ओज के लिए या आनुवंशिक शुद्धता के लिए किया जाता है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो ग्रो आउट टेस्ट है वो जो सीड की आनुवंशिक शुद्धता यानी कि जेनेटिक प्योरिटी के लिए यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, बीजीय मसाला उत्पादन में अग्रणीय राज्य है। तो बीजीय मसाला उत्पादन के अंतर्गत जो अग्रणीय राज्य है वो आपका तमिलनाडु है, केरल है, राजस्थान है या महाराष्ट्र है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो आपके बीजीय मसाला होते हैं उसके उत्पादन में अग्रणीय राज्य हो जाता है वो आपका कौन सा हो जाता है, राजस्थान हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के अपन बात करें, भारतीय उद्यान विज्ञान के जनक कौन है? तो इंडियन हॉर्टिकल्चर है, उसके जो आपके जनक हैं या फादर है वो कौन है? तो डी कैंडोले है, वेविलोव है, एम एच मेरीगौड़ा है या आपके लिबर्टी बेली हो जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसके अंदर राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। जो आपके एम एच मेरीगौड़ा है वो आपके भारत के उद्यान विज्ञान के क्या हो जाते हैं, जनक हो जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सर्वाधिक प्रोटीन कौन सी सब्जी में होता है? तो सर्वाधिक प्रोटीन होता है वो मटर में होता है, चावल में होता है, सेमफली में होता है या गंवार की फली के अंतर्गत पाया जाता है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो सर्वाधिक प्रोटीन होता है वो आपकी सेमफली होती है उसके अंतर्गत पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी आंसर क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सब्जियों में कौन से तत्व की कमी पाई जाती है? तो विटामिन की कमी पाई जाती है, प्रोटीन की कमी पाई जाती है, वसा की कमी पाई जाती है, कार्बोहाइड्रेट की कमी पाई जाती है। तो आई होप फ्रेंड्स ये क्वेश्चन अपन पहले भी सॉल्व कर चुके हैं कि सामान्यतः सब्जियों के अंतर्गत जो कमी पाई जाती है वो वसा की पाई जाती है, लेकिन जो सर्वाधिक वसा पाई जाती है वो आपके आलू के अंतर्गत पाई जाती है पाँच प्रतिशत। तो ये भी पहले बताया था, काफ़ी बार पूछा जाता है कि सर्वाधिक जो वसा पाई जाती है कौन सी सब्जी में पाई जाती है, वो आलू के अंतर्गत पाई जाती है, और सामान्यतः कमी पाई जाती है वो वसा की पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सर्वाधिक विटामिन ए की मात्रा कौन सी सब्जी में पाई जाती है? तो बथुए में पाई जाती है, पालक में पाई जाती है, चौलाई में पाई जाती है, आलू में पाई जाती है। अगर हाल ही के अंतर्गत आपने 2023 के अंतर्गत एस के एन का पेपर दिया होगा Agriculture Supervisor का, तो वहाँ पे भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिला होगा। तो विटामिन ए की सर्वाधिक मात्रा पाई जाती है वो आपके बथुआ होता है, जो कि चिलोपोडियम एल्बम के नाम से जाना जाता है, उसके अंतर्गत सर्वाधिक विटामिन ए पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, सब्जियों की खेती का अध्ययन क्या कहलाता है? तो पोमोलॉजी कहलाता है, अर्बोरिकल्चर कहलाता है, ओलेरिकल्चर कहलाता है या फ्लोरिकल्चर कहलाता है। तो आई होप फ्रेंड्स अपन इन चीज़ों की तो पहले ही काफ़ी बार बात कर चुके हैं और आपको पता ही होगा कि जो सब्जियों की खेती की जाती है उसे अपन ओलेरिकल्चर कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राजस्थान का राजकीय पुष्प है, तो प्रोसोपिस सिनेरेरिया है, नीलम्बो यूनिसेफेरा है, या आपका फोंकस बेलांडिस है, या टोकोमेला इंडुलेटा है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो आपके राजस्थान का राज्य राजकीय पुष्प होता है वो क्या हो जाता है, आपका टोकोमेला इंडुलेटा हो जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पपीते की पौधे को नर्सरी से खेत में स्थानांतरण कब करते हैं? तो फरवरी माह में करते हैं, जून माह में करते हैं, मई माह में करते हैं या अक्टूबर माह में किया जाता है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करें, जो पर आपके पपीता होती है उसकी सामान्यतः नर्सरी स्थानांतरित की जाती है वो आपके मई माह के अंतर्गत की जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, ये क्वेश्चन आपके कृषि पर्यवेक्षक भर्ती आपके 2021 की हुई थी, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। बात करें नर्सरी की उठ नर्स नर्सरी की उठी हुई क्यारी बनाते हैं, तो उठी हुई क्यारी कब बनाते हैं अपन? अधिक वर्षा वाले स्थान पर बनाते हैं, कम वर्षा वाले स्थान पर बनाते हैं, अच्छे जल निकास वाले स्थान पर बनाते हैं, उपरोक्त सभी में बनाते हैं। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो जहाँ पे अधिक वर्षा होती है वहाँ पे अपन उठी हुई जो क्यारी वाली नर्सरियाँ हैं वो तैयार करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। और जो समतल भूमि होती है वहाँ से 15 से 20 सेंटीमीटर उठी हुई अपन नर्सरी तैयार करते हैं, तो इसका विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, प्याज के एक हेक्टेयर पौधरोपण हेतु नर्सरी की कितने स्थान की जरूरत पड़ती है? तो आपको पता ही होगा कि जो आपकी 150 से 200 मीटर स्क्वायर होती है, 125 से 200 मीटर स्क्वायर होती है, 500 मीटर स्क्वायर होती है या 250 मीटर स्क्वायर होती है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा कि जो सबसे ज़्यादा पौधरोपण के लिए नर्सरी की आवश्यकता होती है वो आपकी प्याज की होती है सब्जियों के अंतर्गत, और उसकी बात करें वो कितनी होती है, आपके 500 मीटर स्क्वायर हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बेर में शुष्क क्षेत्रों हेतु उपयुक्त किस्म है।
तो शुष्क क्षेत्रों के लिए आपकी उपयुक्त किस्म कौन सी है? आपकी उमरान है, मेहरून है, गोला है या मुंडिया है? तो आपको पता होगा कि बेर से काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो अब बात करेंगे कि शुष्क क्षेत्रों के लिए जो उपयुक्त किस्म होती है वो कौन सी हो जाती है? आपकी गोला हो जाती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, छुआरा बनाने हेतु खजूर की कौन सी अवस्था में तुड़ाई करनी चाहिए? तो वो गंडोरा स्टेज पर करते हैं, डोका स्टेज पर करते हैं, डेक स्टेज पर करते हैं या पिंड स्टेज पे करते हैं। तो इसके राइट आंसर की अपन करेंगे, जो डोका स्टेज होती है उसके ऊपर अपन पिंड खजूर बनाने के लिए तुड़ाई करते हैं। और जो आपके राजस्थान के अंतर्गत तुड़ाई की जाती है खजूर की, वो भी कहाँ पे की जाती है? आपकी डोका स्टेज पे कर ली जाती है, या इंडिया के अंतर्गत भी आपके डोका स्टेज पे आपकी हार्वेस्टिंग कर ली जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि विरलीकरण या थिनिंग की क्रिया की जाती है, तो वो अपन अनार में करते हैं, आम में करते हैं, केला में करते हैं या पपीता में करते हैं। तो आपके सामने जिस हिसाब से ऑप्शन आ रहे हैं तो आई होप आप समझ ही गए होंगे कि थिनिंग की क्रिया की जाती है वो सामान्यतः आपके अनार में की जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपके अमरूद में पौधरोपण रखते हैं, तो पौधरोपण के अंतर्गत कितनी दूरी रखते हैं? छः इंटू छः मीटर की, आठ इंटू आठ मीटर की, पाँच इंटू पाँच मीटर की या दस इंटू दस मीटर की दूरी रखी जाती है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता होगा जो अमरूद का पौधा होता है उसके अंतर्गत सामान्यतः अपन रखते हैं वो आठ इंटू आठ मीटर दूरी रखते हैं। और जितने भी सिट्रस वाले होते हैं जैसे कि आपके नींबू वगैरह हो गए, संतरा वगैरह हो गया, उसके अंतर्गत जो पौधरोपण की दूरी रखी जाती है वो आपकी छः इंटू छः मीटर की रखी जाती है। दस इंटू दस मीटर की अगर बात की जाए तो आपको पता ही होगा जो आम की प्लांटेशन दूरी रखी जाती है वो आपकी दस इंटू दस मीटर रखी जाती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें रतनजोत, जो जंगली अरंडी के नाम से भी जाना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है फ्रेंड्स यहाँ से कि जो रतनजोत है उसे रतनजोत को आपको जंगली अरंडी के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें एल्कलॉइड पाया जाता है, वो कौन सा है? तो जेट्रोपिन है आपका, जो सोलोसाइड है वो पाया जाता है, सेपोनिन पाया जाता है, या जो रतननोम है, रलनोम है वो पाया जाता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो आपको रतनजोत है उसके अंतर्गत क्या पाया जाता है? आपका जेट्रोपिन पाया जाता है। तो इसके नाम से पता चला गया होगा आपको कि जो रतनजोत है उसमें क्या पाया जाता है? जेट्रोपिन पाया जाता है। और जो रतनजोत है उसके सीड के अंतर्गत जो आपके प्रोटीन कंटेंट होता है वो कितना होता है वो आपको कमेंट बॉक्स के अंतर्गत बताना है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सर्पगंधा का कुल कौन सा है? तो एपोसाइनेसी है, सोलेनेसी है, या ब्रूसीरेसी है, या लिलिएसी है। तो आई होप आप सभी लोगों को पता ही होगा कि जो आपका सर्पगंधा है उसके फैमिली की जब बात की जाती है तो एपोसाइनेसी होता है। तो सोलेनेसी की अगर बात की जाए तो सोलेनेसी आपके अश्वगंधा की फैमिली होती है। तो इसका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना, काफ़ी बार पूछ लिया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है? राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, अफीम का फल प्रकार होता है। तो अफीम होता है उसके फल प्रकार को क्या कहते हैं? पॉड कहते हैं, कैप्सूल कहते हैं, बेरी कहते हैं, या आपका कैरिकाजेप्सी कहते हैं। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो अफीम का फल प्रकार है तो आपका कैप्सूल कहलाता है। ये काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप ट्वेल्थ की बुक पढ़ोगे तो वहाँ पे भी आपको ये दिया गया है इंपॉर्टेंट पॉइंट के अंदर, इसका विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। गुलाब का राष्ट्रीय पंजीकरण प्राधिकरण स्थित है। तो आपका जो राष्ट्रीय पंजीकरण प्राधिकरण है गुलाब का, वो कहाँ है? बेंगलोर में है, लखनऊ में है, नई दिल्ली में है या चंडीगढ़ में है? तो ये क्वेश्चन अपन पहले भी सोल्व कर चुके हैं, आई होप आपको पता ही होगा। तो ये कहाँ आपके नई दिल्ली के अंतर्गत स्थित है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। ग्लेडियोलस का व्यावसायिक प्रवर्धन करते हैं। तो जो आपका ग्लेडियोलस होता है उसका जो व्यावसायिक प्रवर्धन होता है वो किसके द्वारा होता है? जो घनकंद होते हैं उसके द्वारा, गांठ के द्वारा, बीज के द्वारा, तने की कटाई के द्वारा होता है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो ग्लेडियोलस होता है उसका जो कॉर्म होता है यानी कि घनकंद के द्वारा क्या होता है, इसका प्रोपोगेशन किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करेंगे कि जो एम आई डी एच यानी mission for integrated development horticulture लागू हुआ था वो 2007 में हुआ था, 2010 में हुआ था, 2014 में हुआ था या 2008 के अंतर्गत हुआ था। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है आपका 2014 हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राजस्थान में भैंस नस्ल सुधार प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? तो वल्लभ नगर में है, कामा में है, बयाना में है या डेपोक में है? तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो क्या हो जाता है आपका option number A, Vallabh Nagar Udaipur के अंतर्गत जो आपका भैंस नस्ल सुधार प्रजनन केंद्र है वो स्थित है। इसके अलावा बात करें कि अगर गाय नस्ल सुधार प्रजनन केंद्र की, तो वो कहाँ पर है? वो आपका बस्सी जयपुर के अंतर्गत स्थित है। तो इसको भी विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, पश्चिम, पश्चिमी क्षेत्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो पश्चिमी क्षेत्रीय बकरी अनुसंधान केंद्र है वो मखदूम में है, रामासर में है, अविकानगर में है या बिचवाल के अंतर्गत स्थित है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो पश्चिमी क्षेत्रीय बकरी अनुसंधान की बात की जाएगी तो आपको याद रखना है वो कहाँ पे आपका अविकानगर मालपुरा टोंक में ही स्थित है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, C H W R I का मरु क्षेत्रीय परिसर कहाँ पर स्थित है? तो बिचवाल में है, लूनी में है, सम में है या फलोदी के अंतर्गत स्थित है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राज्य में भैंसों की संख्या है। तो इसका ज़्यादा ऑप्शन ना बात करते हुए अपन डायरेक्ट बात करेंगे, तेरह पॉइंट सात मिलियन क्या हो जाती है, राज्य में भैंसों की संख्या हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राज्य में सर्वाधिक संख्या में गोवंश किस जिले में है? तो उदयपुर में है, चित्तौड़गढ़ में है, बाड़मेर में है या धौलपुर में है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे, जो सर्वाधिक गोवंश पाया जाता है वो आपका उदयपुर में पाया जाता है। लेकिन जो नई पशु गणना के अनुसार अगर बात की जाएगी तो वो कहाँ पे पाया जाता है, सर्वाधिक बीकानेर के अंतर्गत पाया जाता है। अगर आपको ऑप्शन के अंतर्गत बीकानेर देखने को मिलता है तो आपको बीकानेर राइट करना है। अब हम बात करें इसकी तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, राज्य में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध उपलब्धता कितनी है? तो 870 ग्राम है, आठ सौ इक्यासी ग्राम है, आठ सौ सत्तासी ग्राम है या नौ सौ सत्तर ग्राम है। तो इसके जब राइट आंसर की अपन बात करेंगे कि जो राज्य के अंतर्गत जो प्रति व्यक्ति प्रतिदिन जो दूध उपलब्धता है तो कितनी हो जाती है आपकी 870 ग्राम। लेकिन अगर अभी प्रेजेंट की बात करें तो 1100 प्लस है ना, जो आपको 1100 ग्राम है उससे प्लस के अंतर्गत है, वहाँ पे आपके दिन के अंतर्गत दूध उपलब्धता हो गई है। तो आपको इसका विशेष रूप से ध्यान रखना है। जो जितने भी नए डेटा है उसकी मैं एक पीडीएफ डाल दूंगा, जिससे कि आपको पूरे जितने भी डाउट हैं वो आपके एक साथ ही क्लियर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, गाय के प्रसव उपरांत प्रथम दूध क्या कहलाता है? तो टोन मिल्क कहलाता है, बटर मिल्क कहलाता है, कोलेस्ट्रम कहलाता है, स्किन मिल्क कहलाता है। तो आपको पता ही होगा कि जो गाय की प्रसव के बाद में प्रथम दूध होता है उसे अपन कोलेस्ट्रम कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, गाय के दूध का अपेक्षित घनत्व होता है तो 1.036 होता है, 1.0320 होता है, 1.026 होता है या 0.930 होता है। तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा कि जो गाय के दूध का अपेक्षित घनत्व होता है वो 1.028 होता है। और अगर सामान्यतः पूछा जाए आपको दूध का तो 1.030 होता है। अगर भैंस का पूछा जाए तो उसका जो अपेक्षित घनत्व होता है 1.032 होता है। तो अगर अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखें तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें तो ताज़े दूध का पीएच मान होता है, तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा कि 6.7 है वो आपके ताज़े दूध का पीएच मान माना जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें, पूर्ण गाय के दूध में छेना में प्रोटीन की मात्रा होती है, तो ये क्वेश्चन अपन 10 से 15 बार क्वेश्चन अपन सॉल्व कर चुके हैं। जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर देखे होंगे आपने, वहाँ पे ये क्वेश्चन देखने को मिला ही होगा। तो जो आपके गाय के दूध से छेना बनाया जाता है उसमें प्रोटीन की मात्रा होती है लगभग 17.5% के लगभग प्रोटीन पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट की क्वेश्चन की बात करें, गाय के दूध शिराओं में होता है, तो ये क्वेश्चन आपका Agriculture Supervisor 2018 के अंतर्गत, जो 2018 के अंतर्गत एग्जाम हुई थी उसके अंतर्गत भी पूछा गया क्वेश्चन है। तो आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है ऐसे क्वेश्चनों को, क्योंकि आपकी Agriculture Supervisor है वहाँ पे काफ़ी क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। और मैंने कितने टेस्ट पेपर करवाए तो आपको पता ही चल रहा होगा कि कितने क्वेश्चन आपके यहाँ से रिपीट हो रहे हैं। तो अपन बात करेंगे दूध शिराओं में पाया जाता है तो खून पाया जाता है, पानी पाया जाता है, दूध पाया जाता है या दूध व खून दोनों पाए जाते हैं। तो आपको पता होगा कि जो दूध शिराएँ होती है उनके अंतर्गत आपका खून पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े, घी में स्वतंत्र वसा यानी कि फ्री फैट प्रतिशत होती है तो 0.5 प्रतिशत, 0.5 से कम प्रतिशत या 1.5 प्रतिशत से कम होती है या 2.8 प्रतिशत से कम होती है। तो जब फ्री फैट की बात की जाएगी तो लगभग 0.5 प्रतिशत होती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें पतली क्रीम की या टेबल क्रीम में वसा होती है, तो ये अपन पहले बात कर चुके हैं कि जो पतली क्रीम या टेबल क्रीम होती है उसके अंतर्गत 18 से 25 प्रतिशत पाया जाता है। जो मीडियम क्रीम होती है उसके अंतर्गत 25 से 35 पाया जाता है। और जो आपकी पैंतीस से अधिक या पैंतालीस से अधिक होती है वो आपकी कौन सी होती है, जो पॉलीथीन है ना, प्लास्टिक क्रीम होती है, प्लास्टिक क्रीम के अंतर्गत आपके पैंतालीस से ज़्यादा पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपन बात करें रुमंती पशुओं का उदाहरण नहीं है, तो कौन सा नहीं है, गाय नहीं है, भैंस नहीं है, ऊँट नहीं है या बकरी नहीं है। तो I hope आप सभी लोगों को पता होगा जो रूमिनेंट का उदाहरण नहीं है वो कौन सा नहीं है, आपका ऊँट नहीं होता है, क्योंकि इसके अंतर्गत जो इसका आमाशय है वो तीन ही भागों के अंतर्गत होता है, तो इसलिए अपन इसे सूडो रूमिनेंट के अंतर्गत काउंट करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो फ्रेंड्स जैसा कि आपने देखा ही होगा कि 2018 की एग्जाम हुई, उसके अंतर्गत भी आपके ऊँट से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। 2021 वाली एग्जाम के अंतर्गत भी दो ऊँट से एग्जाम जो एग्जाम के अंतर्गत दो क्वेश्चन ऊँट से ही पूछे गए थे। और I hope कि आने वाले एग्जाम के अंतर्गत भी एक से दो क्वेश्चन आपके हंड्रेड परसेंट ऊँट के अंतर्गत से पूछा जाएगा। और आपको बताया होगा दो हज़ार चौबीस वर्ष है उसे कैमल ईयर के नाम से भी जाना जाता है, तो उसका भी एक विशेष क्वेश्चन बनता है क्योंकि इसी रूप में अपन सेलिब्रेट कर रहे हैं। इसके अलावा बात करें 2023 था उसे मिलेट्स के रूप में किया गया था, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनने की संभावनाएं रहती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका शॉर्ट हॉर्न नस्ल संबंधित है, तो मुर्गी से है, भेड़ से है, बकरी से है, कैटल से। तो आपको पता ही होगा जो शॉर्ट हॉर्न नस्ल है वो आपकी कैटल से संबंधित है, मतलब कि आपकी गोवंश से संबंधित हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भेड़ के समूह को कहते हैं, तो फ्लॉक कहते हैं, हर्ड कहते हैं, स्टैंग कहते हैं या सर्विंग कहते हैं। तो आपको पता ही होगा कि जो भेड़ों का समूह होता है उसे अपन फ्लॉक कहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी अपन काफ़ी बार सॉल्व कर चुके हैं कि भेड़ और बकरी दोनों के समूह को अपन फ्लॉक कहते हैं। हर्ड होता है वो गाय व भैंसों के समूह को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि रेड सिंध और साहिवाल के संकरण से विकसित नस्ल कौन सी है, तो ये तो मैंने आपको ट्रिक के माध्यम से बताई थी पहले भी कि जो रेड सिंध और साहिवाल के संकरण से है वो आपकी राठी नस्ल है वो विकसित की गई है। और साथी रे के नाम से आपकी ट्रिक तैयार की थी कि साथी रे के नाम से आप देखोगे उसे तो उसे राठी ट्रिक मिल जाएगी। और ऐसी ही ट्रिक आपको और चाहिए तो आप प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कि निम्न में से कौन सी गाय का मूल स्थान भारत नहीं है, तो जर्सी का नहीं है, गिर का नहीं है, सिंधी का नहीं है, साहिवाल का नहीं है। तो I hope आप सभी लोगों को पता है कि अगर विदेशी नस्लें पढ़ते हो आप गाय की तो उसके अंतर्गत मुख्यतः आपके सिलेबस में दो ही नाम दिए गए हैं, आपकी जर्सी और आपकी होलिस्टन फ्रीजियन। तो आपको पता ही है कि ये दोनों कहाँ हैं, विदेश की हैं। तो आप अगर सिलेबस भी अच्छे से पढ़ाया आपने तो वहाँ से भी आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें कौन से रोग में भारी संख्या में भेड़ बकरियां मर जाती है, तो इसका भी अपन ने बात की थी। तो जो सामान्यतः अधिक संख्या के अंतर्गत भेड़ बकरियां मरती है वो आपके फिड़किया रोग के अंतर्गत मरती है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ से क्या हो जाता है, राइट आंसर हो जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करें निम्न में से कौन सा रोग कुकुट से संबंधित है, खूनी पेचिस है, टिक फीवर है, पाइका है या रेंडर पेस्ट है। तो इसके राइट आंसर की अपन बात करेंगे तो वो कौन सा हो जाता है, आपका खूनी पेचिस हो जाता है। तो आई होप फ्रेंड्स आपको अगर वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट नेक्स्ट वीडियो के साथ में।